हाय गाइस, स्वागत है आपका एक बार फिर हमारे YouTube channel Hindi plus पे। तो आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं साउथ इंडियन की टॉप फाइव बोल्ड मूवीज का पार्ट थ्री। इससे पहले हम इसके दो पार्ट बना चुके हैं जिनको आपने काफ़ी ज़्यादा प्यार दिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप उनको जाके देख सकते हो। और इन मूवी से रिलेटेड एक आर्टिकल भी हमने अपनी वेबसाइट पर लिखा है जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप इसको पढ़ना चाहते हो तो जाके पढ़ सकते हो। इन मूवीज़ के बारे में आपको और भी कई सारी जानकारियाँ मिल जाएंगी। और मैं आपको बता दूं कि आप इन सभी मूवी को अकेले में देखें, बच्चों या फैमिली के साथ देखने का रिस्क बिल्कुल भी ना लें, क्योंकि इन मूवीज़ के अंदर काफ़ी सारे बोल्ड सीन आपको देखने के लिए मिलेंगे। और मैं आपको इन सभी मूवी की आईएमडीबी रेटिंग के साथ साथ स्टोरी के बारे में शॉर्ट में बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों, कर लेते हैं वीडियो को स्टार्ट और जानते हैं साउथ इंडियन की टॉप फाइव बोल्ड मूवीज के बारे में। हमारी इस लिस्ट में नंबर एक पे जो मूवी है उसका नाम है हे राम। ये मूवी साल 2000 में रिलीज की गई थी। ये एक क्राइम ड्रामा हिस्ट्री मूवी है। इसकी कहानी की बात करें तो इसकी कहानी भारत के विभाजन के साथ साथ महात्मा गांधी की हत्या पर भी आधारित है। इस फिल्म के अंदर महात्मा गांधी का एक निगेटिव रोल दिखाया गया था और इसी के साथ साथ इस फिल्म में कई सारे बोल्ड सीन भी फिल्माए गए थे, जिसके कारण इस फिल्म को काफी सारे विरोध का सामना करना पड़ा था। इस फिल्म को आईएमडीबी पे एट ऑफ टेन की रेटिंग मिली है। हमारी इस लिस्ट में नंबर दो पे जो मूवी है उसका नाम है चंद्रा। ये फिल्म साल 2013 में रिलीज की गई थी। अगर इस फिल्म की कहानी की बात करें तो इस फिल्म की कहानी एक राजकुमारी के इर्द गिर्द घूमती हुई नजर आती है। राजकुमारी को अपने पिता के मित्र के बेटे से प्यार हो जाता है जो कि एक संगीतकार है, जबकि राजकुमारी की सगाई किसी और लड़के से पहले ही हो जाती है और वो लड़का अमेरिका में रहता है, लेकिन ये लड़की उस लड़के को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती है। अब आगे आपको ये देखना होगा क्या उनका प्यार शाही परंपराओं के आगे जीत पाता है या नहीं। इस फिल्म को 5.2 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली है। हमारी इस लिस्ट में नंबर तीन पे जो मूवी है उसका नाम है बलवान। ये फिल्म साल 2006 में रिलीज की गई थी। इस फिल्म के अंदर आपको एक खुश मिजाज कॉलेज छात्र की कहानी देखने के लिए मिलेगी, जिसे पहली ही नजर में सुवपना नाम की एक लड़की से प्यार हो जाता है। कहानी आगे बढ़ती है और सुवपना भी बलवान के बारे में सोचने लग जाती है, लेकिन जब उसको पता चलता है कि वो उससे तीन साल छोटा है तो वो उसके प्यार को ठुकरा देती है और एक दूसरे लड़के से शादी करने का फैसला कर लेती है। लेकिन इसके बाद इस कहानी में कई सारे मोड़ आते हैं जिसको जानने के लिए आपको इस मूवी को देखना होगा। इस फिल्म को आईएमडीबी पे फाइव आउट ऑफ टेन की रेटिंग मिली है। हमारी इस लिस्ट में नंबर चार पे जो मूवी है उसका नाम है गुरुण। ये फिल्म साल 2013 में रिलीज की गई थी। कहानी की बात करें तो इस फिल्म में आपको एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर की कहानी देखने के लिए मिलेगी जो किसी भी तरह की समस्या को हल करने के लिए काफी ज्यादा फेमस है, लेकिन उसके खुद के जीवन में काफी सारी परेशानियां आती हैं और वो परेशानियां क्या हैं और उनसे वो कैसे निपटता है ये सब जानने के लिए आपको इस फिल्म को देखना होगा। इस फिल्म को आईएमडीबी पे 7.7 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली है। हमारी इस लिस्ट में नंबर पांच पे जो मूवी है उसका नाम है रासलीला। ये फिल्म साल 2012 में रिलीज की गई थी और इस फिल्म ने रिलीज होते ही तहलका मचा दिया था, क्योंकि इस फिल्म के अंदर कई सारे बोल्ड सीन फिल्माए गए थे। अगर इस फिल्म की कहानी की बात करें तो इसमें एक प्राचीन परिवार की कहानी देखने के लिए मिलेगी, जिनके यहाँ लड़की की शादी होती है और अगले ही दिन दुल्हन विधवा हो जाती है, जिसके बाद इस राजघराने में झाड़ फूक करने के लिए एक बाबा को बुलाया जाता है और वो कुछ दिन उनके घर में ही रहता है, जिसके बाद वो दुल्हन उसकी ओर आकर्षित हो जाती है और उसके बाद ही इस फिल्म में कई सारे मोड़ आते हैं। इस फिल्म को आईएमडीबी पे 8.1 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली है। तो ये थी दोस्तों साउथ इंडिया की टॉप फाइव बोल्ड मूवीज। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप इसको एक लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर कर सकते हो।
ऐसे और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। चलिए मैं मिलता हूँ आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।